छे सालों से परिषान था में हायटर सर्मिया और जी आड़ी के वाजिसे, मैंने ये कल जाच करने के लिए शुरू किया, कलसे में नली है अंदर मेरे स्टमेक में, और कलसे में घूम फिर रहा हूँ, खा भी रहा हूँ मैं सर्जरी के बाद चार गंटे बाद तो चलने लगा और अभी पेहिं भी नहीं हो रहा हूँ, आज इस उभे मैं एड्मिट हूँ और आज ही डिश्चार्ज बेर हूँ, तो एक बिन का सिफ प्रोसेस अधी, ज्यादा लंबा नहीं जाता अपरेशन के बाद आज के एक महिना कंप्लिट हो रहे हैं, मैं को कुछ दर्द महसूस नहीं हो रहे हैं, हर एक चीज में खा पा रहो हूँ हेलो फ्रेंड्स, में चानाम पहले साटम है, मेरे अच ट्वेंटी पाय है, मुंबाई सी हूँ है, और चीज सालों से परेशान थाम है, हाइटर सर्मिया और जी अर्ड के वाज़े से, तो मुंबाई के सारे लब्रुक सारे हूस्पिटल गूनों चुका हूँ हूँ है, तो मैंने नेट पे सर्च किया, तो चिराफ टकर के बारे में पता चला, तो उन्हों ने मुझे पहले दू स्टडी करने के लिए बोला दू टेस्ट, एक मैनोमेटरी एंड पीच स्टडी, मैनोमेटरी कल हो गया मेरा सुबह, और पीच स्टडी का जो है वो 24 आर्स रहता है, वो एसेड लेवल चेक करके आपने स्टमक का, तो मैंने ये कल जाच करने के लिए शुरू किया, कल से मैं नली है अंजर मेरे स्टमक में, और कल से मैं भूम फिर रहू, खा भी रहू, सब सोया भी मैं कल आपको, कुछ इस्व नहीं हुआ, अभी मेरा पीच स्टडी कटम हो जादा हो रहा था तो डॉक्टर में, बुझे इस सर्जेरी के सला दी, तो अज सुबह साड़े मेरे सर्जेरी गा, साथ बजे मैं एंड़े हुआ, साड़े बारा बजे सर्जेरी खतम होगे, बॉड में शिफ्टिंग हुआ, उसके बाद मैं तो ये निमू पानी बाद में दाल राइस, टी, बिस्किट ये सब खाने को जिया, मैं सर्जेरी के बाद ती, चार गंटे बाद तो चलने लगा, और अभी पेहिन भी नहीं हो रहा, सब को जच्चा, का भी सबता हूँ, पानी को पी जबता हूँ, थोड़ा ज़र्द होता है, लेकिन तो राशोली खतम हो जाएगा, इकना उस नहीं, परिशाने की बाद में है, आज है सुबह मैं एड्मिट हुआ, और आज है डिश्चाज दे रहे हूँ, तो एक दिन का सिर्फ प्रसेश ज्यादा लंबा नहीं जाता, जब 4-4 दिन अपने एड्मिन का था, और अभी डिश्चाज दे रहे हूँ मुझे, एक गंडे हूँ, मुझे, एक गंडे हूँ, बॉनिंग फ्रेंच, मेरा नाम तेजर साटर, मुंबई से हूँ है, मैं कोच छे सालों से हाइटर सर्मिय और जी अर्ड का प्रोब्लम था, डॉक्टर चिराक ठककर के हाँ पे मैंने विजिट किया, उन्होंने मुझे की सजेशन दी, बाद में 26 जूम 2020 को मेरा ऑप्रेशन हुआ, ऑप्रेशन के बाद आज के एक महिना कंप्लीड हो रहा है, मैं को कुछ दर्द महसूस नहीं हो रहा है, हर एक चीज में खा पार हो, पूरा लंच, डिनर सब ले रहा हूँ मैं, औहली भी खाता हो तोड़ा सा, क कुछ इश्व नहीं है अभी, कुछ दर्द नहीं हो रहा है, और मैं अच्छे से काम पे भी जा रहा हूँ, थैंक्यू